बच्चो पिछली कक्षा परीक्षा में कितनों को 30 में से 10 अंकप्राप्थ हुए थे वो जड़ा खड़े हो जाएं कितनों को 10 से 20 के बीच में अंकप्राप्थ हुए थे और कितनों को 20 से 30 के बीच में अंकप्राप्थ हुए थे ठीक है अब क्या कोई पता सकता है कि हम इन सभी आकणों को किस प्रकार निरूपित कर सकते हैं सर हम इने सांखिकी का प्रियोग करके निरूपित कर सकते हैं बिल्कुल सही राहुल सांखिकी आकणों के संग्रह, विशलेशन और प्रस्तुती करण का विक्यान है आईए इसके बारे में और सीखें इस पार्ट में आप संग्रहित आकणों का विशलेशन और निर्वचन करना सीखेंगे उद्धेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वर्गी कृत और अवर्गी कृत आकणों का माध्धे ग्याद करना कल्पित माध्धि विधी से वर्गी कृत आकणों का माध्धे ग्याद करना पग विचलन विधी से वर्गी कृत आकणों का माध्धे ग्याद करना वर्गी कृत और अवर्गी कृत आंक्णों का बहुलक ज्यात करना संचयी बारंबार्ता बंटन का विशलेशन करना वर्गी कृत आंक्णों का माध्ये आक्णों कार्थ है संख्यात्मक रूपों या तत्यों के समुच्चे के रूप में प्राप्त सूचना है माध्ये यह संख्याओं का आउसत होती है यदि एक्स एक एक्स दो इत्यादी एक्स एन तक प्रिक्शन हैं जिनकी एफ एक एफ दो इत्यादी एफ एन तक बारंबार्ता है तो आग्णों का माध्य एक्स बार निम्न होगा हम इसे एक्स बार बराबर एफ आई और एक्स आई के गुडन फलों के योग जहां आई बराबर एक से एन तक बटे एफ आई का योग जहां आई बराबर एक से एन तक है उसके रूप में लिख सकते हैं यदि वर्ग अंतराल दिये हों तो हम वर्ग चिन को निम्न प्रकार ग्याद कर सकते हैं। वर्ग चिन बराबर उपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटे दो। प्रतेक वर्ग अंतराल के लिए हम दिये गए सूत्र में वर्ग चिन एक्स आई का प्रेहोग करते उधारण प्रथम दस प्राक्रितिक संख्याओं का माध्धे ग्याद कीजे हल दिये गए आंक्णे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस है प्रेक्षणों का योग पच्पन के बराबर होगा कुल प्रेक्षण हैं, दस माध्धे बराबर होगा कुल प्रेक्षणों का योग यानि ये पाँच दशमलव पाँच होगा उद्धारण दिये गए आकड़ों का माध्धे ग्याद कीजिए हल सबसे पहले हम सूत्र के प्रेयोक से प्रेतेक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन ग्याद करेंगे वर्ग चिन बराबर उपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटे दो पहले स्थम्भ में हमने वर्ग अंतराल लिखा है और दूसरे स्थम्भ में हमने संगत वर्ग अंतराल की बारंबारता लिखी है बारंबारताओं का योग 31 है फिर हम प्रतेग वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन लिखते हैं और उन्हें XI से व्यक्त करते हैं तथा इसके बाद FI और XI का गुडन फल ग्याद करते हैं अंततहा हम सूत्र का प्रयोग करके माध्धे ग्याद करते हैं X बार बराबर FI और XI के गुडन फल का योग बटा FI का योग जो बराबर होगा 1095 बटे 31 के जो हल करने पर 35 प्राप्त होगा माध्य ग्याद करने की इस विधी को प्रत्यक्ष विधी कहा जाता है वर्गी कृत आंक्रों का माध्धे कल्पित माध्य विधी कई बार और का गुडन फल इतना बड़ा हो जाता है कि परम परागत विधी बहुत समय लेने वाली हो जाती है लंबी करनाओं से मुक्ती पाने के लिए हम कल्पित माध्य विधी का चैन करते हैं कल्पित मात्य विधी से माध्य निकालने का सूत्र है कल्पित माध्य जमा FI और XI के गुडन फल का योग बटा FI का योग जहां A कल्पित मात्य है हम XI के मान से माध्य की कल्पना करते हैं गड़नाओं से बचने के लिए हम एक अन्य विधी का प्रयोग करते हैं, जिसे पग विचलन विधी कहते हैं. पग विचलन विधी से माध्धे ग्याद करने का सूत्र है. कल्पित माध्धे जमा एच गुड़न एफ आई और यू आई के गुड़न फल का योग बटा एफ आई का योग. जहां एक कल्पित माध्धे है, हम एकस आई के मान से माध्धी की कल्पना करते हैं. एच वर्ग माप है, यू आई बडाबर एकस आई घटा ए बटा एच. उधारण कल्पित माध्धे विधी और पग्विचलन विधी से दिये गए आँकणों का माध्धे ग्याद कीजिए. हल सबसे पहले हम निम्न सूत्र के प्रयोग से प्रतेक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन्न ग्याद करेंगे. वर्ग चिन्न बराबर उपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटा दू. मान लीचिये कल्पित माध्धे ए बराबर पच्चीज एच बराबर दस. पहले स्थम्भ में हमने वर्ग अंत्राल लिखा है और दूसरे स्थम्भ में हमने संगत वर्ग अंत्राल की बारम बारता लिखी है बारम बारताओं का योग एक तालीस है फिर हमने प्रतेक वर्ग अंधराल के लिए वर्ग चिन्ह लिखा और उसे XI से व्यक्त किया चौते स्थम्भ में हमने कल्पित माध्य से विचलन डी प्राप्त किया पांचवे स्थम्भ में हमने कल्पित माध्य बटा वर्ग माफ से विचलन यू ग्यात किया चटवे स्टंब में हम F और D का गुरन फल गयाद करते हैं. उनका योग घटा 40 है. इसके बार हम कलपित माध्ध्य विधी के निमन सूत्र से कलपित माध्य गयाद करते हैं. गल्पित मात्थे जमा एफ आई और एकस आई के गुड़नफल का योग बटा एफ आई का योग पराबर पचीस जमा घटा चालीस बटा एक तालीस पचीस घटा शूने तशमलव नौ आठ और चौबीस तशमलव शूने तो है इसके पश्चात हम पग विचलन विधी के निम्न सूत्र की साहेता से मात्थे क्यात करते हैं कल्पित मात्थे जमा एच गुड़न एफ आई और यू आई के गुड़न फल का योग बटा एफ आई का योग मान रखकर गरना करने पर हमें चौबीस तशमलव शूने दो प्राप्त होगा वर्गी क्रित आंक्रों का पहुलक पहुलक वह संख्या है जो सबसे अधिक बार आती है वर्गी क्रित आंक्रों में बहुलक का मान निम्न सूत्र से ग्यात किया जा सकता है एल जमा एफ एक घटा एफ शूनने बटे दो एफ एक घटा एफ शूनने घटा एफ दो गुड़ना एच जहां एल बहुलक वर्गी की निम्न यानि निचली सीमा है H वर्ग अंद्राल की माप ये मानते हुए कि सभी अंद्राल बराबर मापों के हैं F1 बहुलक वर्ग की बारंबारता है F0 ने बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता है तथा F2 बहुलक वर्ग के ठीक बात में आने वाले वर्ग की बारंबारता है उधारण दिये गए आकणों का बहुलग ज्यात कीजिए हल यहां वर्ग अंतराल में अधिक्तम संखिया नौ है और इस बारंबारता का संगत वर्ग तीस से चालीस है अतहा बहुलग वर्ग तीस से चालीस का वर्ग है अब बहुलग वर्ग बड़ाबर तीस से चालीस बहुलग वर्ग की निमनसीमा एल बड़ाबर तीस वर्ग माप एच बड़ाबर दस है बहुलग वर्ग की बारंबारता एफ एक बड़ाबर नौ है बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता F0 बराबर 8 है बहुलक वर्ग के ठीक बात में आने वाले वर्ग की बारंबारता F2 बराबर 4 है अब नीचे दिये गए सूत्र में सभी मानों को रख कर तथा गणना करने पर हमें 31.6 बहुलक प्राप्त होता है संचयी पारंबारता संचयी पारंबारता दो प्रकार की होती है एक कम प्रकार का संचयी पारंबारता बंटन और दो अधिक प्रकार का संचयी प्रकार का बारंबारता बंटन आईए इसे एक उधारन से समझें वर्गी कृत आंकडे इस प्रकार है शुने से दस के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या दो है दस से बीस के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या बारा है 20-30 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 22 है 30-40 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 8 है 40-50 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 6 है आईए उप्रोक्तो आकड़ों के लिए कम प्रकार का संचई पारंबारता सारणी का निर्मार करें यहां दो चात्रों ने शुन से दस के बीच अंक प्राप्त किये हैं इसकार्थ है कि दो चात्रों ने दस से कम अंक प्राप्त किये हैं 12 चात्रों ने 10 से 20 के बीच अंक प्राप्त किये हैं आताह 14 चात्रों ने 20 से कम अंक प्राप्त किये हैं इसी प्रकार आगे परीकलन करते रहने पर हमें निम्न संजयी पारंबारता सारणी प्राप्त होती है 10 से कम अंक प्राप्त करने वाले चातरों की संख्या 2 है 20 से कम अंक प्राप्त करने वाले चातरों की संख्या 2 जमा 12 बराबर 14 है 30 से कम अंक प्राप्त करने वाले चातरों की संख्या 14 जमा 22 बराबर 36 है उप्रोग्द सारणी को गम प्रकार का संचई बारंबार्टा सारणी कहते हैं आईए अधिक प्रकार की बारंबार्ता सारणी का निर्मान करें आईए उप्रोख्त आकड़ों के लिए अधिक प्रकार की संचै बारंबार्ता परिकलन सारणी निर्मान विधी Tutaj ग्यात करें इसमें शूने या उससे अधिक अंक प्राप्त चात्रों की संख्या इसकार्थ है कि पचास चात्रों को शूने या उससे अधिक अंक प्राप्त हुए हैं चुंकि दू चात्रों को दस से कम अंक प्राप्त हुए हैं इसलिए 48 चात्रों को 10 या उससे अधिक अंक प्राप्थ हुए हैं। इसी प्रकार आके बढ़ते रहने पर 48 घटा 12 बराबर 36 चात्रों ने 20 या उससे अधिक अंक प्राप्थ किये हैं। इस प्रकार हम अधिक प्रकार बारंबारता बंटन सारणी प्राप्त करते हैं. शूने से अधिक अंक प्राप्त करने वाले चातरों की संख्या 50 है। 20 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 48 घटा 12 बराबर 36 है। वो प्रोक्त सारणी को अधिक प्रकार का बारम बारता सारणी कहते हैं। वर्गी क्रित आंकणों का माध्यक माध्यक बीच की संख्या होती है। अवर्गी क्रित आंकणों का माध्यक मान लीजिये प्रिक्षणों की संख्या N है। पहले आकणों को आरोही क्रम में वैवस्थित कर लीजिए अब यदी N विशम है तो N जमा एक बटा दोवा प्रेक्षण माध्यक होगा यदी N सम है तो N बटा दोवें तथा N जमा एक बटा दोवें प्रेक्षणों का आउसत माध्यक होगा पहले हम माध्यक वर्ग ग्याद करते हैं इसके लिए सभी वर्गों और एन बटा दो की संचाई बारंबार्था ग्याद करेंगे अब हम उस वर्ग को निर्धारित करते हैं जिसकी संचाई बारंबार्था एन बटा दो की बारंबार्था से अधिक समेप हो इसे माध्यक वर्ग कहते हैं माध्यक के परिकलन के लिए निम्न सूत्र का प्रयोग करते हैं L जमा N बटे दो घटा C F जो की F से विभाजित है और H से गुणन होता है जहां L माध्यक वर्ग की निम्न सीमा है N प्रिक्षणों की संख्या है C F माध्यक वर्ग के पहले वाले वर्ग की संचई बारंबारता है F माध्यक वर्ग की बारंबारता है H वर्ग माप यानि सभी अंतराल बराबर माप के हैं माध्य, माध्यक और भहुलक का अंतर संबंध इस प्रकार है तीन माध्यक पराबर भहुलक जमा दो माध्ये उधारण मान पाँच, दस, साथ, सोला, बारा, बीस का माध्यक ज्यात कीजिए हल आकणों को आरोहिक्रम पाँच, साथ, दस, बारा, सोला, बीस में वैवस्थित करें प्रिक्षणों की संख्या छै यानी सम है आताहा एन बटा दोवें तथा एन जमा एक बटा दोवें प्रिक्षणों का आउसत माध्यक होगा आन बटा दोवां प्रिक्षण, चै बटा दो यानी तीसरा प्रिक्षण बराबर दस जोकी ग्यारा प्राप्त होगा उधारण दिये गए आँक्णों का माध्यक ज्यात कीजिए हल सबसे पहले हम मस्दूरों की मस्दूरी और संख्या लिखेंगे मस्दूरों की कुल संख्या सौ है यहां प्रिक्षणों की संख्या सौ है यहां समसंख्या है इसलिए माध्यक प्रिक्षण के एन बटा दोवें और एन बटा दो जमा एकवें पत का आसत होगा यहां सौ बटा दो और सौ बटा दो जमा एक का आसत है यह पचासवें और इक्यावनवे प्रिक्षण का आसत है इन प्रिक्षणों को प्राप्त करने के लिए आकड़ों को निम्न प्रकार व्यवस्थित करें इसमें हमने उन मस्दूरों की कुल संख्या लिखी है जो 3800, 4100, 440, 4900, 500, 5000 और 6000 तक वेतन प्राप्त करते हैं उपरोक्त प्रकार से व्यवस्थित की गई बारंबार्ता को संचई बारंबार्ता कहते हैं दशाए गई सारणी में शिग्रिता से संचई बारंबार्ता का परिकलन करना बताया गया है अतहा 50वा प्रेक्षण 4400 है और 51वा प्रेक्षण 449 है माध्यक बराबर 4400 जमा 492 माध्यक बराबर 93 100 बटा 2 माध्यक बराबर 4650 इस कार्थ है कि 50% मस्दूर 4650 रुपई से कम मस्दूरी प्राप्ट करते हैं और बाकी 50% मस्दूर 4650 रुपई से अधिक मस्दूरी प्राप्ट करते हैं उधारन दिये गए आंक्णों का माध्धक ग्याद कीजिए हल प्रतम स्थम्भ में दी गई मस्दूरी लिखे दूसरे स्थम्भ में हम दी गई बारंबार्टा लिखेंगे बारंबार्टा का योग 31 है तीसरे स्थम्भ में हम प्रतेक मस्दूरी के लिए वरतमान बारंबार्टा में उसके पहले की बारंबार्टा का योग कर संचई बारंबार्टा ग्याद करते हैं इसके बाद हम माध्यक ग्याद करते हैं माध्यक पराबर 31 जमा एक बटा दो वा यानि 16 वा प्रेक्षन बराबर 91 रुपए यहां 12 से 23 तक सभी प्रेक्षन रुपए 91 है अता प्रेक्षन 16 91 रुपए है उधारन निमने लिखित वरकी कृत आंक्णों का माध्यक ग्याद कीजिए हल पहले स्तंभ में हमने दिये कए आंक्णे लिखे हैं दूसरे स्तंभ में हमने दी गई पारंबारता लिखी है इसके पश्चात यहां n बटा दो बराबर 50 बटा दो बराबर 25 अताहा 20 से 30 माध्यक फर्ग है अब L पराबर 20, H पराबर 10, C F पराबर 14 और F पराबर 22 है और फिर हम नीचे दिये गए सूत्र के अनुप्रयोग से माधधक ज्यात करते हैं L जमा N बटे दो घटा C F जिसका F से विभाजन और H से गुणन होता है सभी मानों को उपरोक्त सूत्र में रखकर गर्ना करने पर हमें माध्यक 25 प्राब्थ होता है इस कार्थ है कि 50 प्रतिशत छात्रों को 25 से कम अंक प्राब्थ होए हैं संचई बारंबार्ता बंटन का आली खिये निरूपण इसमें हम 36 अक्ष पर वर्ग अंदराल की उपरी सिमाएं अंकित करते हैं और उर्द्वाधर अक्ष पर उसकी संगत संचई बारंबार्ताएं अंकित करते हैं प्राप्त वक्र कम प्रकार की एक संजई बारंबारता वक्र या तोरण कहलाती है। यदि हम एक्स अक्षपर वर्ग अंतराल की निचली सीमाएं अंकित करते हैं और उर्द्वाधर अक्षपर उसकी संगत संजाई बारंबार्ताएं अंकित करते हैं तो प्राप्त वक्र अधिक प्रकार की एक संजाई बारंबार्ता वक्र या तोरण कहलाती है। टिपनी हम समान अक्ष पर दोनों आलेखों और उनके प्रतिछेद बिंदु द्वारा माध्यक्यात कर सकते हैं हम प्रतिछेद बिंदु से X अक्ष पर लंब डालते हैं और X अक्ष के जिस बिंदु पर यह लंब गिरता है वही बिंदु माध्यक होता है उधारण दिये गए आकणों का माध्य ग्यात कीजिए ग्यात कीजिए कि कितने चात्रों ने पहली को 12 से कम समय में और 18 से अधिक समय में हल कर दिया और कितने समय तक 28 चात्रों ने पहली को हल कर लिया था हल X बराबर 12 के लिए संचाई बारम बारता वक्र को प्रतिछेदित करती एक उर्थवर्धर रेखा खींचिये अब संचाई बारम बारता अक्ष पर मिलने वाली एक रेखा खींचिये प्राप्तमान 15 है 15 चात्रों ने पहली को 12 सिकंड से कम समय में हल कर लिया X बराबर 18 पर रेखा हमें 26 मान प्रदान करती है इसकार्थ है कि 32 घटा 26 बराबर 6 चात्रों ने पहली को हल करने के लिए 18 सिकंड से अधिक समय लिया संचाई बारम बारता के मान 28 से वक्र को प्रतिछेदित करती रेखा खींचिये अब X अक्ष से मिलाने के लिए बिंदू X बराबर 20 पर एक उर्दवा धर रेखा खींचिये यही वो समय है जिसमें 28 चात्रों ने पहली को हल किया था अतहा 28 चात्रों ने 20 सेकंड से कम समय में पहली को हल किया था क्या आप जानते हैं समानिता सांकिकी को गणित की एक शाखा मानने के बज़ाए एक भिन गणित ये विज्ञान माना जाता है सांकिकी से संबंदित आरंभिक लेखन नौवी शताबदी की पुस्तक मनुस्क्रिप्ट ओन डिसाइफरिंग क्रिप्टो ग्राफिक मेसेज़स में पाया जाता है सारांश आए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराए आकणों का माध्धे एक्स बार निम्न है कल्पित मात्य विधी से माध्धे निकालने का सूत्र निम्न है पग विचलन विधी से माध्धे ग्यात करने का सूत्र निम्न है वर्गी कृत आंकडों में बहुलक का मान निम्न सूत्र से ग्याद किया जा सकता है वर्गी कृत आंकडों का माध्यक निम्न प्रकार है माध्य, माध्यक और बहुलक का अंतर संबंध निम्न प्रकार है तीन माध्यक पराबर बहुलक जमा दो माध्य